नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे Bhakti and fun video channel में स्वागत है। आज मैं आप लोग को शिर्डी सांईं बाबा के 10 ऐसे रहस्य बताने जा रही हूँ जिसको जानकर आप चौंक जाएंगे। तो चलिए भक्तों, श्रवण करते हैं। साईं बाबा शिरडी में आने से पहले कहाँ थे? शिरडी में आने के बाद वे शिरडी छोड़कर चले गए थे और फिर एक बारात में आने के बाद वे स्थायी रूप से वहीं रहने लगे। जब वे शिरडी छोड़कर गए थे तब वे कहाँ थे? आओ जानते हैं साईं बाबा से जुड़े ऐसे दस तथ्य के बारे में जिनसे अभी आप अनजान हैं। पहली किताब श्री साईं सच्चरित्र, लेखक श्री गोविंद राव रघुनाथ दाभोलकर। यह किताब मूलतः मराठी में लिखी गई है। यह किताब साईं बाबा के जिंदा रह रहते ही 1910 से लिखना शुरू किया गया और 1918 में साईं के समाधिस्थ होने तक इसका लेखन चला। दूसरी किताब a unique saint Sai Baba of Shirdi, लेखक श्री विश्वास बाला साहेब खेर। खेर ने यह किताब साईं बाबा के मित्र स्वामी साई शरण आनंद की प्रेरणा से लिखी गई। खेर ने ही साईं की जन्मभूमि पाथरी में बाबा के मकान को भुसारी परिवार से चौधरी परिवार को खरीदने में मदद की थी, जिन्होंने उस स्थान को साईं स्मारक ट्रस्ट के लिए खरीदा था। तीसरी किताब, यह किताब कन्नड़ में लिखी गई है जिसका नाम अज्ञात है। लेखक का नाम है श्री विविही सत्यनारायण राव सत्य बिठला। बिठला ने यह किताब उनके नाना जी से प्रेरित होकर लिखी थी। उनके नाना जी साईं बाबा के पूर्व जन्म और इस जन्म अर्थात दोनों ही जन्मों के मित्र थे। इस किताब का अंग्रेजी में अनुवाद प्रोफेसर मेलुकोटे के श्रीधर ने किया और इस किताब के कुछ अंशों का हिंदी में अनुवाद श्री शशिकांत शांताराम गडकरी ने किया। हिंदी किताब का नाम है सद्गुरु साईं दर्शन। दूसरा रहस्य, महाराष्ट्र के परभणी जिले के पाथरी गांव में साईं बाबा का जन्म 27 सितंबर 1830 को हुआ था। साईं के जन्म स्थान पाथरी पर एक मंदिर बना है। मंदिर के अंदर साईं की आकर्षक मूर्ति रखी हुई है। यह बाबा का निवास स्थान है, जहां पुरानी वस्तुएं जैसे बर्तन, घट्टी और देवी देवताओं की मूर्तियां रखी हुई हैं। पुराने मकान के अवशेषों को भी अच्छे से संभाल कर रखा गया है। इस मकान को साईं बाबा के वंशज रघुनाथ भुसारी से तीन हज़ार रुपये में नब्बे रुपये के स्टेप्स पर श्री साईं स्मारक ट्रस्ट से खरीद लिया था।
तीसरा रहस्य, साईं बाबा के माता पिता का नाम। साईं बाबा के पिता का नाम परशुराम भुसारी और माता का नाम अनुसुईया था, जिन्हें गोविंद भाऊ और देवकी अम्मा भी कहा जाता था। कुछ लोग पिता को गंगा भाऊ भी कहते थे। दोनों के पांच पुत्र थे, जिनके नाम इस प्रकार हैं: रघुपति, दादा, हरिभाऊ, अंबादास और बलवंत। साईं बाबा परशुराम की तीसरी संतान थे, जिनका नाम हरिभाऊ था। चौथा रहस्य, साईं बाबा के वंशज कौन हैं? साईं बाबा के वंशज आज भी औरंगाबाद, निज़ामाबाद और हैदराबाद में रहते हैं। साईं के बड़े भाई रघुपति के दो पुत्र थे, महारुद्र और परशुराम बापू। महारुद्र जी के जो बेटे हैं वे रघुनाथ जी थे, जिनके पास पाथरी का मकान था। रघुनाथ भुसारी जी के दो बेटे और एक बेटी हैं, दिवाकर भुसारी, शशिकांत भुसारी और एक बेटी जो नागपुर में है। दिवाकर हैदराबाद में और शशिकांत निज़ामाबाद में रहते हैं। परशुराम के बेटे भाऊ थे। भाऊ को प्रभाकर राव और माणिक राव नामक दो पुत्र थे। प्रभाकर राव के प्रशांत, मुकुंद, संजय नामक बेटे और बेटी लता पाठक है, जो औरंगाबाद में रहते हैं। मणिक राव भुसारी को चार बेटियां हैं, अनीता, सुनीता, सीमा और दया। पांचवा रहस्य, साईं की शिक्षा और पिता की मौत। हरि बाबू साईं की पढ़ाई पाथरी में ही उनके पिता के सानिध्य में हुई। पाथरी में गुरुकुल भी था, जहां वे गुरु से शास्त्रार्थ करते थे। दरअसल साईं बाबा के घर के पास ही मुस्लिम परिवार रहता था। उनका नाम चांद मियाँ था और उनकी पत्नी चांद भी थी। उन्हें कोई संतान नहीं था। हरिभाऊ साईं उनके ही घर में अपना ज़्यादा समय व्यतीत करते थे। चांद भी हरिभाऊ को पुत्रवत ही मानती थी। पिता की मौत के बाद पूरा परिवार बिखर गया। कहते हैं कि पाथरी से बाबा को वली नामक एक सूफी फकीर लेकर चले गए। साईं के दूसरे भाई औरंगाबाद, निजामा निजामाबाद और हैदराबाद चले गए। छठा रहस्य, वेकुंशा के आश्रम में बाबा। फकीर के साथ साईं बाबा कई जगह घूमते हुए एक दिन अकेले ही पुनः पाथरी पहुँचे। वहाँ पहुँचने के बाद पता चला कि वहाँ कोई नहीं है। अंत में वे पड़ोस में रहने वाली चांद बी से मिले। हरिबाबू को देखकर चांद भी प्रसन्न हुई। चांद भी हरिबाबू के रहने खाने की व्यवस्था के लिए उन्हें नज़दीक के गांव सेलू के वेकुंशा आश्रम में ले गई। उस वक्त बाबा की उम्र पंद्रह वर्ष रही होगी। वेकुंशा ने उन्हें देखते ही गले लगा लिया और उन्हें अपना शिष्य बना लिया। वेकुंशा ने अपने मृत्यु के पूर्व बाबा को अपनी सारी दिव्य शक्तियाँ दे दी। सातवां रहस्य, एक दिन वेकुंशा और साईं बाबा जंगल से लौट रहे थे तो कुछ लोग बाबा पर ईंट पत्थर फेंकने लगे। बाबा को बचाने के लिए वेकुंशा सामने आ गए तो उनके सिर पर एक ईंट लगी। वेकुंशा के सिर से खून निकलने लगा। बाबा ने तुरंत ही कपड़े से उस खून को साफ किया। वेकुंशा ने वही कपड़ा बाबा के सिर पर तीन लपेटे लेकर बाँध दिया और कहा कि ये तीन लपेटे संसार से मुक्त होने और ज्ञान व सुरक्षा के हैं। जिस ईंट से चोट लगी थी, बाबा ने उसे उठाकर अपनी झोली में रख लिया। इसके बाद बाबा ने जीवन भर इस ईंट को ही अपना सिरहाना बनाए रखा। बाबा कहते थे कि जिस दिन यह ईंट टूट जाएगी, समझना मेरी सांस भी टूट जाएगी। आठवां रहस्य, शिरडी में बाबा के गुरु ने जलाया था दीपक। वेकुंशा ने बाबा को बताया था कि 80 वर्ष पूर्व वे स्वामी समर्थ रामदास की चरण पादुका के दर्शन करने के लिए सज्जनगढ़ गए थे। वापसी में वे शिरडी में रुके थे। उन्होंने वहां एक मस्जिद के पास नीम के पेड़ के नीचे ध्यान किया और उसी वक्त गुरु रामदास के दर्शन हुए और उन्होंने कहा कि तुम्हारे शिष्यों में से ही कोई एक यहाँ रहेगा और उसके कारण यह स्थान तीर्थ क्षेत्र बनेगा। वेकुंशा ने आगे कहा कि वहीं मैंने रामदास की स्मृति में एक दीपक जलाया है, जो नीम के पेड़ के पास नीचे एक शिला की आड़ में रखा है। नौवां रहस्य, शिरडी में साईं का आगमन। वेकुंशा की आज्ञा से साईं बाबा घूमते फिरते शिरडी पहुँचे। तब शिरडी गांव में कुल 450 परिवारों के घर रहे होंगे। वहां बाबा ने सबसे पहले खंडोबा मंदिर के दर्शन किए। फिर वे वेकुंशा के बताए उस नीम के पेड़ के पास पहुंच गए। नीम के पेड़ के नीचे उसके आसपास एक चबूतरा बना था। भिक्षा मांगने के बाद बाबा वहीं बैठे रहते थे। कुछ लोगों ने उत्सुकतावश पूछा कि आप यहाँ नीम के वृक्ष के नीचे ही क्यों रहते हैं? इस पर बाबा ने कहा कि यहाँ मेरे गुरु ने ध्यान किया था, इसलिए मैं यहीं विश्राम करता हूँ। कुछ लोगों ने उनकी इस बात का उपहास उड़ाया। तब बाबा ने कहा कि यदि उन्हें शक है तो वे इस स्थान पर खुदाई करें। ग्रामीणों ने उस स्थान पर खुदाई की जहां उन्हें एक शिला के नीचे चार दीप जलते हुए मिले। दसवां रहस्य, बाबा का शिरडी में पुनः आगमन। तीन महीने बाद बाबा किसी को भी बताए बगैर शिरडी छोड़कर चले गए। लोगों ने उन्हें बहुत ढूंढा, लेकिन वे नहीं मिले। भारत के प्रमुख स्थानों का भ्रमण करने के तीन साल बाद साईं बाबा चांद पाशा पाटिल के साथ उनकी साली के निकाह के लिए बैलगाड़ी में बैठकर बाराती बनकर आए। बारात जहां रुकी थी वहीं सामने खंडोबा का मंदिर था, जहां के पुजारी महाल साप्ती थे। इस बार तरुण फकीर के वेश में बाबा को देखकर महाल साप्ती ने कहा, आओ साईं। बस तभी से बाबा का नाम साईं पड़ गया। महाल साप्ती को साईं बाबा भगत के नाम से पुकारते थे। धन्यवाद। अगर आप सभी को मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।